का स्वागत है हमारे आज के सेशन में। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हमारा एक छोटा सा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ plant diseases का, जिसे हमें आज कवर करना है। उसमें हम बात करेंगे हमारे parasitic, non parasitic, endemic, epidemic, sporadic, pandemic, इस टाइप की diseases के बारे में। तो ये होता क्या है, ये टर्मिनोलॉजी क्या है, तो चलिए आइए जानते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमने लास्ट वाले लेक्चर में देखा था कि हमारे diseases कॉज diseases को कॉज करने वाले ऑर्गेनिजम्स क्या-क्या हो सकते हैं। तो हमारे उसमें कुछ एनिमेट कॉजेज़ थे, कुछ इनएनिमेट कॉजेज़ थे। तो उसी के हिसाब से हमने क्लासीफाई किया है हमारी डिजीज़ को एज नॉन इन्फेक्शियस या फिर इन्फेक्शियस diseases. इन्फेक्शियस diseases कैसी हो सकती हैं, वो Endemic भी हो सकती हैं, epidemic भी हो सकती हैं, sporadic भी हो सकती हैं। ये उनके स्प्रेड के ऊपर क्लासिफिकेशन है। सो, सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारी जो नॉन इन्फेक्शियस diseases होती हैं वो क्या होती हैं और क्यों होती हैं। तो हमारी जो नॉन इन्फेक्शियस या नॉन पैरासिटिक diseases हैं, ये वो diseases होती हैं जिनमें कोई वायरल पैथोजन या कोई एनिमेट कॉज एसोसिएटेड नहीं होता। मतलब कि ये किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की वजह से या किसी वायरस की वजह से ये नहीं स्प्रेड होती। तो क्योंकि ये कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है या फिर कोई वायरस पैथोजन नहीं एसोसिएटेड है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि ये हमारी नॉन इन्फेक्शियस हैं और ये नॉन इन्फेक्शियस हैं तो इनको एक डिजीज़ प्लांट से दूसरे डिजीज़ प्लांट में ट्रांसमिट नहीं किया जा सकता। अब इन नॉन इन्फेक्शियस diseases को फिजियोलॉजिकल diseases कहना थोड़ा गलत होगा। क्यों? क्योंकि फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स सभी टाइप के diseases में होते हैं, जो कि पैरासिटिक भी होती हैं और नॉन पैरासिटिक भी होती हैं। तो इसलिए हम एक केवल इनको फिजियोलॉजिकल diseases नहीं बोल सकते। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि ये नॉन इन्फेक्शियस हैं और ये जनरली एनवायरमेंटल कंडीशंस के अनफेवरेबल होने की वजह से होती हैं। अब हमारे जो एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं वो इसमें हमारे क्या-क्या हो सकते हैं, लाइक सॉइल की कंडीशंस कैसी हैं, हमारी एयर की कंडीशंस कैसी हैं, तो उन सब पे हम डिपेंड करता है। लाइक हमारा टेम्परेचर या ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा या कम हो, ऑक्सीजन सही से ना मिल रहा हो प्लांट को, मॉइस्ट सॉइल मॉइस्चर अनफेवरेबल हो, पीएच कुछ ज़्यादा या कम हो, जिसकी वजह से हो सकता है कि अगर लाइक पॉल्यूशन की वजह से अगर कुछ टॉक्सिक गैसेस अगर एटमॉस्फेयर में एक्यूमुलेट हो रही है, उसकी वजह से diseases हो सकती हैं। मिनरल एक्सेस या मिनरल डेफिशिएंसीज, इन सब की वजह से diseases हो सकती हैं। लाइट का फैक्टर एक होता है जिसकी वजह से diseases हो सकती हैं। जैसे कि हम इसमें भी एक एग्जांपल देख सकते हैं यहाँ पे हम यहाँ पे है एक, ये मैंगो का फ्रूट है जिसके टिप पे नेक्रोसिस या जिसे बोलते हैं कि टिश्यू डैमेज हो रहा है, तो टिप रॉट ऑफ मैंगो, ये किसकी वजह से होता है? ये बोरॉन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। और हो सकता है हमारा ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो, वो भी दूसरी पिक फिगर में दिखाई दे रहा है। सो, ये सारी टाइप की diseases क्या हो गई हमारी नॉन इन्फेक्शियस या नॉन पैरासिटिक diseases, या फिर एक बहुत ही कॉमन डिजीज़ जिसको हम जानते हैं खैरा डिजीज़ ऑफ राइस, ये जिंक की नॉन अवेलेबिलिटी की वजह से, जिसका मतलब कि हम कह सकते हैं कि हमारा अगर मिनरल डेफिशिएंसी हो रही है तो उसकी वजह से। तो इस टाइप की diseases कौन सी हो सकती हैं नॉन इन्फेक्शियस में? जनरली वो डेफिशिएंसी diseases हो सकती हैं, वो टॉक्सिन्स की वजह से हो सकती हैं, टेम्परेचर, मॉइस्चर, एयर, इन सब के अनफेवरेबल होने की वजह से हो सकती हैं। तो these are हमारी नॉन इन्फेक्शियस या नॉन पैरासिटिक diseases, ये ट्रांसमिट नहीं होती। नेक्स्ट टाइप की diseases जिसमें हम बात करें इन्फेक्शियस diseases का, तो वो पैरासाइट्स की वजह से हो सकते हैं या एनिमेट कॉजेज़ की वजह से हो सकते हैं। सो these diseases, सो हमने इन इन्फेक्शियस diseases को हमने बोला कि हमारी किस किस की वजह से हो सकती हैं। पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स की वजह से हो सकती हैं, वायरसेस की वजह से, वायराइड्स की वजह से, इन सब की वजह से हो सकती हैं। और हाँ, ये इन्फेक्शियस होती हैं, ये ट्रांसमिट होती हैं। तो हम बोल सकते हैं कि हमने जितने भी ऑर्गेनिजम्स पढ़े थे पहले कि किन किन वजह से हो सकती हैं diseases, तो वो जो जितने भी एनिमेट कॉजेज़ थे या वायरल कॉजेज़ थे, उन सब की वजह से ये कॉन्टेजियस diseases हो सकती हैं जो एक प्लांट से दूसरे प्लांट में या एक फील्ड से दूसरी फील्ड में ट्रांसमिट की जा सकती हैं। सो, अब ये diseases किस तरह से अकर हो रही हैं उनके बेसिस पे हम इनको अलग अलग टाइप से डिफ़ाइन कर सकते हैं। लाइक हम बोल सकते हैं कि कुछ diseases हमारी Endemic हैं, sporadic हैं या फिर epidemic हैं। तो ये सब हमारा कैसे अकर कर रही हैं उस पर डिपेंड करता है। तो चलिए आइए वो देखते हैं। तो हम बात करें endemic diseases के बारे में। Endemic डिजीज़ का मतलब होता है कि एक ऐसी डिजीज़ जो कि एक पर्टिकुलर एरिया में कन्फाइंड है, particular area, particular country, particular district, particular city, मतलब एक ही एरिया में कोई डिजीज़ हो रही है। या तो मतलब हर साल मतलब वो या तो कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है, बट कॉन्स्टेंटली वो प्रेजेंट है ईयर बाय ईयर, मॉडरेट से सीवियर फॉर्म में, तो हम उसको बोलेंगे कि वो उस एरिया के लिए Endemic है। कोई भी डिजीज़, अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि कोई भी डिजीज़ Endemic क्यों होती है? भाई डिजीज़ किसकी वजह से हो रही है? कॉजल ऑर्गेनिज्म की वजह से। अब वहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म है, जो बैक्टीरिया है, वायरस है या कोई भी है, तो उसको वहाँ पे एक फेवरेबल टेम्परेचर, फेवरेबल एनवायरनमेंट मिल रहा होगा। अब वो फेवरेबल एनवायरनमेंट सिर्फ उसी लोकेलिटी में मिल रहा है, तो उसकी वजह से क्या हो पा रहा है कि वो उसी एरिया में वो वाला डिजीज़ कॉजिंग पैथोजन अच्छे से थ्राइव कर रहा है और उसकी वजह से वो diseases कॉज कर रहा है। हो सकता है कि बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक ये diseases कंटिन्यू होती रहें होती रहें। और ये क्यों होती हैं? क्योंकि ये जो सर्वाइविंग ऑर्गेनिज्म है ये मल्टीप्लाई भी कर रहा है। और हो सकता है कि अगर लाइक जैसे क्रॉपिंग सीज़न चेंज हो रहा है सपोज़, तो हो सकता है कि ये अपने लिए दूसरे वाइल्ड होस्ट भी ढूंढ रहा हो, है ना। तो ऑल्टरनेट होस्ट ढूंढ ढूंढ के दूसरे हर किसी के ऊपर ये सर्वाइव कर कर के उस एरिया में वो जी जा रहा है और जब तक वो जीता जा रहा है तब तक वो डिजीज़ कॉज कर रहा है। तो इस तरीके का डिजीज़ को हम क्या बोलते हैं? इनको हम बोलते हैं Endemic diseases. तो इसी वजह से वो डिजीज़ उस एरिया में रह जाती है, राइट। नेक्स्ट हम बात करते हैं एपिडेमिक या epiphytotic diseases के बारे में। एपिडेमिक डिजीज़ क्या होती है? एपिडेमिक का मतलब होता है कि लोगों के बीच में होने वाली कोई डिजीज़। जनरली इसे हम ह्यूमंस की टर्म में इस वर्ड को हम यूज़ करते हैं, पर अगर हम एपि अगर हम प्लांट्स के कॉन्टेक्स्ट में इस टर्म को मतलब डिफ़ाइन करें, इस टाइप के diseases को डिफ़ाइन करें सॉरी, तो हम इसको बोलेंगे epiphytotic डिजीज़, राइट। तो इस टाइप की diseases जो होती हैं वो बहुत ही वायरुलेंट होती हैं और बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन को इफ़ेक्ट करती हैं। जैसे कि बहुत सारी ऐसी diseases होती हैं जो हमारी कैटल या पोल्ट्री को इफ़ेक्ट करती है, तो उनके लिए भी हम यही टर्म यूज़ करते हैं। तो हमारी जो epiphytotic diseases होती हैं वो क्या होती हैं? वो बहुत वाइडली होने वाली diseases होती हैं, बट वो पीरियोडिकली होती हैं। हो सकता है कि वो मोर और लेस कॉन्स्टेंटली भी उस एरिया में प्रेजेंट हों, और पर उनकी जो पॉपुलेशन प्रोपोर्शन जो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा वो कुछ कुछ ओकेजन्स पे बढ़ता है। तो हम उसको बोलते हैं, इस टाइप की diseases को क्या बोलते हैं हम? epiphytotic. और वो एक टाइम पे वो प्रोपोर्शन क्यों बढ़ रहा है डिजीज़ के होने का, क्यों? क्योंकि उसको फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस मिल गई, राइट, ताकि रैपिड डेवलपमेंट हो सके। तो ये चीज़ क्या होती है? जनरली पीरियोडिकली होती है। तो हम क्या बोल रहे हैं कि epiphytotic डिजीज़ एक ऐसी डिजीज़ है जो पीरियोडिकली बहुत ज़्यादा वायरुलेंटली बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन को इफ़ेक्ट करती है, राइट। सो हो सकता है कि इनोकुलम प्रेजेंट हो या नहीं हो, तो किसी किसी टाइम पे जब जब उसका इनोकुलम जो हमारा पैथोजन का है वो बढ़ जाएगा तो वो पीक पे आ जाएगी वो डिजीज़ और वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगी, राइट। तो इस टाइप की diseases को जो प्लांट्स में होती हैं इस तरह से उनको बोलते हैं हम epiphytotic डिजीज़। नेक्स्ट हम बात करते हैं sporadic diseases. वो diseases होती हैं जो कि बहुत ही इर्रेगुलर इंटरवल्स पे होती हैं और इर्रेगुलर लोकेशंस पे होती हैं और बहुत आ, कम इंस्टेंसेस में हो, होती हैं वो। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हो रही है हमेशा। तो डिजीज़ ऐसा हो सकता है कि कोई डिजीज़ एक रीजन में Endemic है और किसी रीजन में वो डिज़ीज़ एपिडेमिक है। और इस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं, पर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई डिज़ीज़ जो है वो पूरी कंट्री, पूरे कॉन्टिनेंट या पूरी दुनिया में हो रही है, मतलब वो सब तरफ वो पैथोजन फैल चुका है और वो डिज़ीज़ होती ही जा रही है। तो उस टाइप की diseases को हम क्या बोलते हैं? उस टाइप की डिज़ीज़ को हम बोलते हैं pandemic diseases, राइट। सो इस टाइप से हमने ये वाली तीन चार टर्म्स को हमने कवर कर लिया। अब हम नेक्स्ट जो डिजीज़ का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे on the basis of this symptoms, और कौन से प्लांट ऑर्गन को इफेक्ट कर रही हैं, उनका मोड ऑफ सर्वाइवल क्या है, उनका मोड ऑफ डिस्पर्सल क्या है, किस मतलब किसके थ्रू वो फैल रही हैं, कैसे वो सर्वाइव कर रही हैं, उनके सिम्टम्स क्या हैं। तो उन सारे सिम्टम्स से रिलेटेड जब हम diseases पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा, right. So just stay tuned and thanks for watching.